नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UPSC Adda247 पे। देखिए, एक काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आई है भारत को लेकर, वो भी आई है अमेरिका से। देखिए, अमेरिका और भारत के बीच में काफ़ी जियोपॉलिटिकल न्यूज़ रिसेंटली आपने देखी होगी और अभी कल ही रात को एक न्यूज़ फिर से आई है। यहाँ पर अमेरिका ने जो अमेरिका के citizens हैं, जो अमेरिका के नागरिक हैं, उनको इंडिया में ट्रेवल करने के लिए एक एडवाइजरी जो है वो जारी की है। और इस एडवाइजरी में साफ कहा है कि do not going to J and K, मतलब Jammu Kashmir ना जाएं। मतलब अमेरिका ने अमेरिकी नागरिकों को ये कहा है कि यदि आप टूरिज्म के पर्पज़ से कहीं जा रहे हैं इंडिया में तो कम से कम Jammu Kashmir तो बिल्कुल भी ना जाएं। और लेवल फोर कैटेगरी की जो यहाँ पर एडवाइजरी है वो जारी की गई है Jammu Kashmir के लिए। तो क्या यहाँ पर कोई नए खतरे की आशंका है? और सोशल मीडिया पर इसको लेकर काफ़ी तरह की न्यूज़ हमारे सामने आ रही है। यहाँ पर भारत के बहुत से लोग जो है इस बारे में ट्वीट कर रहे हैं कि अमेरिका के लोगों को भारत में ख़तरा हो या ना हो, लेकिन क्या भारत के लोग अमेरिका में सेफ़ है या नहीं है? तो ये काफ़ी बड़ी डिबेट जो है वो छिड़ चुकी है। तो देखिए, इसको डिस्कस करते हैं हम कि अमेरिका ने किस तरह की जो एडवाइजरी है वो जारी की है और इसके ऊपर रिएक्शन जो है वो क्या-क्या आए हैं सोशल मीडिया के ऊपर। और देखिए, रिएक्शन जानना भी ज़रूरी है। तो फिर इसको आप बहुत कुछ समझ पाएंगे इस वीडियो में। इसे प्रस्तुत करता हूं मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको ज़रूर याद दिला दूं, यदि आपने Adda247 एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो आज ही डाउनलोड करें। इसमें बहुत से अच्छे अच्छे फीचर्स हैं जिनकी वजह से आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे एसएससी हो, बैंकिंग हो, रेलवे हो, स्टेट PCS हो या फिर यूपीएससी हो, सभी की तैयारी आप फुल फोकस्ड होकर कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर यदि आप यूपीएससी की तैयारी करना चाह रहे हैं और सीरियस होकर 2023 या 2024 का अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो एक एक्सक्लूसिव बैच जो है वो लॉन्च होने जा रहा है 10 अक्टूबर को, जिसमें आपको pre plus mains plus C SAT तीनों की तैयारी करवाई जाएगी। ये कंप्लीटली लाइव फाउंडेशन बैच है जिसमें 900 घंटे का कंटेंट है, इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस है मतलब, और वन टू वन मेंटरशिप है विद IAS ऑफिसर जो आपको समय समय पर गाइड करते रहेंगे। उसके अलावा weekly current affair, weekly test, e books, PDF, quiz based lecture और भी पता नहीं कितनी फैसिलिटीज़ है। तो आप यदि आप सीरियस होकर यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं, आप चाहे कोई भी अटैम्प्ट दें आने वाला, आप इस कोर्स को एनरोल करना बिल्कुल भी ना भूलें। देखिए, यहाँ पर एप्लीकेशन में यदि आप इसको परचेस करेंगे और आपको डिस्काउंट अगर चाहिए तो वाई फाइव सेवन टू जो कोड है वो लगाना बिल्कुल भी ना भूलें। ये कोड लगाने के बाद आपको काफ़ी अच्छा डिस्काउंट प्राप्त होगा इस कोर्स के ऊपर और बहुत मिनिमल प्राइस की रेंज में आप ये लाइव फाउंडेशन बैच जो है वो अटेंड कर पाएंगे। काफ़ी शानदार फैकल्टी है और काफ़ी शानदार कंटेंट के साथ में ये जो बैच है वो शुरू होने जा रहा है 10 अक्टूबर से। और बीपीएससी के लिए भी देखिए जो नालंदा बैच है वो 12 अक्टूबर से शुरू होने जा रहा है। इसको भी आप एनरोल कर सकते हैं यदि आप सिक्सटी एथ बीपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो। और उसके अलावा देखिए, यदि आप एप्लीकेशन पे जाएंगे तो स्टेट PCS और यूपीएससी से रिलेटेड काफ़ी अच्छे अच्छे कोर्स आपको मिल जाएंगे, काफ़ी अच्छे अच्छे टेस्ट सीरीज़ आपको मिल जाएगी और बहुत कम प्राइस में। हाँ, कोड आपको ज़रूर ध्यान रखना है वाई फाइव सेवन टू। जब तक ये आप कोड नहीं लगाएंगे तब तक आपको कोई डिस्काउंट नहीं मिलेगा। और यदि आप ये कोड लगाते हैं तो आपको मिरेकल देखने को मिलेगा, आपको 75% का डिस्काउंट जो है वो मिल सकता है। तो देखिए, अमेरिका ने अब पाकिस्तान जाने वाले नागरिकों की एडवाइजरी के बाद भारत आने वाले जो नागरिक हैं इनको अलर्ट कर दिया है। मतलब अमेरिका का जो विदेश विभाग है इसने शुक्रवार को अपने नागरिकों से अपराध और आतंकवाद के कारण भारत की यात्रा करते समय अधिक सावधान रहने की जो बात है वो कही है। और यहाँ पर जो विदेश विभाग है इसने भी अपने नागरिकों को Jammu Kashmir की यात्रा न करने की सलाह दी है। ओके, और यहाँ पर देखिए, इसको अगर आप इमेज में देखते हैं तो स्पेसिफिकली जो बात है वो यही बात मेंशन की गई है कि do not travel to Jammu and Kashmir, जो कि union territory है इंडिया का। यहाँ पर स्पेसिफिकली ये बात मेंशन की गई है कि ईस्टर्न लद्दाख रीजन और इस कैपिटल की जो है लेह है, इसको छोड़कर आप जो है Jammu Kashmir में ट्रेवल ना करें। और ये do not travel का जो सब्जेक्ट है वो काफ़ी स्पेसिफिक है। वैसे तो देखो, इंडिया को लेकर अमेरिका ने जो अमेरिकी citizens के लिए जो एडवाइजरी जारी की है वो लेवल टू कैटेगरी की है, लेकिन यहाँ पर अगर आप Jammu Kashmir की बात करते हैं तो Jammu Kashmir को लेकर लेवल फोर कैटेगरी की, मतलब लेवल फोर कैटेगरी का मतलब ये है कि do not travel, आप वहाँ बिल्कुल भी ना जाएं Jammu Kashmir को लेकर। अच्छा, अमेरिका में जब ये एडवाइजरी जारी की जाती है तो लेवल की बात काफ़ी ज़्यादा होती है। देखिए, लेवल वन का मतलब है एक्सरसाइज नॉर्मल प्रिकॉशंस, मतलब आप थोड़ा सावधान रहें। लेवल टू का मतलब है इंक्रीज प्रिकॉशंस, मतलब अपनी सावधानी को डेवलप करते रहें, समय समय पर अपना ध्यान रखें, अपने साथ के कोई व्यक्ति जो जा रहा है कहीं पे उसका ध्यान रखें। और लेवल थ्री कैटेगरी होती है रिकंसिडर ट्रेवल, मतलब आप सोच सकते हैं कि जाना ज़रूरी है या फिर नहीं है। और लेवल फोर का मतलब है do not travel. तो देखिए, अमेरिका ने जो एडवाइजरी जारी की है इंडिया को लेकर वो तो लेवल टू कैटेगरी की है, लेकिन स्पेसिफिकली Jammu Kashmir की यदि हम बात करते हैं वो है do not travel वाली कैटेगरी। इसका मतलब ये है this is the highest advisory level due to greater likelihood of life threatened risk, मतलब जान बचा न पाने वाले खतरे जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे यदि आप वहाँ पर जाते हैं तो। इसकी तरह की जो बात है वो यहाँ पर मेंशन की जाती है। और देखिए, जब भी अमेरिका लेवल फोर कैटेगरी की अगर कोई एडवाइजरी जारी करता है तो लगभग अमेरिका के हर सिटीजन जो है इसको लेकर एक्टिव हो जाता है।
तो ये सब चीज़ें हमारे सामने हैं कि अमेरिका ने लेवल फोर कैटेगरी की जो एडवाइजरी है वो Jammu and Kashmir को लेकर जारी करी है। इससे पहले देखिए, हाल ही में अभी दो ही दिन पहले अमेरिका ने लेवल टू कैटेगरी की जो एडवाइजरी है वो पाकिस्तान के लिए जारी की है। काफ़ी अजीब सी बात है, पाकिस्तान जैसे देश में जहां आतंकवादियों को पनाह दी जाती है वहां पर अमेरिका लेवल टू कैटेगरी की जो एडवाइजरी है वो जारी कर रहा है और Jammu and Kashmir को लेकर लेवल फोर कैटेगरी की। काफ़ी अजीब बात है। इसको बोला जाता है एक तरीके से दो तरफा जियोपॉलिटिक्स। ओके, अमेरिका ने अभी रिसेंटली ये कहा था कि पाकिस्तान के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा खतरा है और किसी स्थान पर जाने से पहले जो लोग हैं वो एक तरीके से रिकंसिडर कर सकते हैं अपने डिसीजन को कि वहाँ पर जाना ज़रूरी है या फिर नहीं है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं reconsidering travel plans to Pakistan, US issues advisory to travelling to Pakistan. तो पाकिस्तान के लिए जो एडवाइजरी जारी की गई थी उसमें ये सब बातें मेंशन की गई थी, लेकिन बाद में लेवल थ्री कैटेगरी की जो एडवाइजरी है वो उसको भी ऐसा कहा जाता है कि अमेरिकी जो लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा गंभीरता से लेते हैं। ये तब जारी की जाती है जब किसी स्थान पर जाने से यात्रियों और आगंतुकों को दीर्घकालिक स्थितियां पैदा हो सकती है, कोई गंभीर स्थिति जो है वो पैदा हो सकती है। देखिए, कुल मिला के मैं ये बोलना चाहता हूँ कि जो अमेरिका का ये जो दोहरी जियोपॉलिटिक्स है वो कितनी ज़्यादा सीरियस है और इंडिया ये सब चीज़ें काफ़ी अच्छे तरीके से जानता है। और देखिए, अभी अभी कुछ ही घंटों शायद पहले की बात होगी, चौबीस घंटे भी शायद इस बात को नहीं हुए होंगे कि अमेरिका के जो राजदूत हैं, एम्बेसडर हैं, एनवॉय हैं, वो पीओके जाते हैं और पीओके को आज़ाद Jammu and Kashmir बोलते हैं। इसके लिए मैंने कल वीडियो भी बनाया था। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इस ट्वीट से काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी खड़ी हुई थी सोशल मीडिया पे। बाद में इंडिया ने इसका जवाब भी दिया था कि India object to US envoy Blom's visit to Pakistan occupied Kashmir. और अमेरिका हमेशा से कश्मीर को लेकर, जब से जो बाइडेन की सरकार आई है, कश्मीर को लेकर बिल्कुल भी स्पेसिफिक नहीं है। इसीलिए पीओके जैसे जो क्षेत्र है जो कि भारत का हिस्सा है उसको वह आज़ाद Jammu and Kashmir बोलता है और ये काफ़ी अजीब सी बात है। और यहाँ पर जो एडवाइजरी भारत को लेकर अमेरिका ने जारी की है उसमें ये कहा गया है कि बलात्कार जो रेप है वो इंडिया में सबसे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ते अपराधों में से एक है। ये यौन उत्पीड़न जैसे हिंसक अपराध जो है वो पर्यटन स्थलों और अन्य स्थानों पर भी हुए हैं। और साथ ही अमेरिकी विदेश विभाग ने यह भी कहा है कि आतंकवादी पर्यटन स्थल, परिवहन केंद्र, बाजार, शॉपिंग मॉल, सरकारी केंद्रों पर बहुत कम या बिना किसी चेतावनी के हमला जो है वो हो सकता है। इसलिए अगर आप इंडिया में हैं तो इन सब चीज़ों पर सावधानी बरतें। ऐसा नहीं है कि अमेरिका पहली बार ऐसी एडवाइजरी जारी कर रहा है, लेकिन काफ़ी दिनों बाद में हमें ऐसे देखने को मिला है कि यूएसए की तरफ से अमेरिका के नागरिकों को इंडिया में ट्रैवल करने के लिए जो एडवाइजरी है वो जारी की गई है। तो देखिए, अमेरिका को लेकर तो यहाँ पर बात खत्म हो जाती है, लेकिन इसका जो रिएक्शन आया है सोशल मीडिया पे वो काफ़ी ज़्यादा शॉक कर देने वाला है।
अमेरिक अमेरिका जैसा देश जो है वो अपने नागरिकों को सावधान कर रहा है भारत में, जबकि आप शायद, आपने शायद कभी सुना होगा या नहीं होगा पता नहीं, लेकिन आपने कभी सुना है कि कोई अमेरिकी नागरिक को भारत में खतरा पहुंचा है अब तक? आप एक बार सोचिएगा, आपने कभी सुना हो तो। लेकिन यहाँ पर आप न्यूज़ देख पा रहे हैं, अभी ये कल ही की न्यूज़ है, इंडियन ओरिजिन यूनिवर्सिटी स्टूडेंट को मार दिया गया है अमेरिका में। और ऐसी कोई एक न्यूज़ नहीं है। रिसेंटली जो हेट क्राइम्स का एक जो दौर चला है अमेरिका और कनाडा में हिंदुइज्म के लिए, हिंदू लोगों के लिए या फिर भारतीय लोगों के लिए, वो भी काफ़ी ज़्यादा शौक कर देने वाला है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, California man charged with hate crimes for targeting 14 sari clad Hindu women. यहाँ पर ज़बरदस्ती जो ज्वेलरी है वो उतरवाई गई थी वुमेन से, और ये हेट क्राइम ही माना जाता है। एक पर्टिकुलर रिलीजन्स को लेकर आप इतना ज़्यादा सीरियस अगर स्टेप उठाते हैं तो इसको हेट क्राइम ही कहा जाता है। अमेरिका में इस तरह की न्यूज़ हमारे सामने आती है जो कि भारतीय लोगों को लेकर आती है। और अभी ही कुछ ही दिनों पहले की न्यूज़ है, इंडियन ओरिजिन फैमिली को ही मार दिया गया। मतलब यहाँ पर चार लोगों को मार दिया गया है और इसमें आठ महीने का एक बच्चा भी शामिल था। कैलिफोर्निया के अंदर पहले उनको किडनैप किया गया, आप शायद इस न्यूज़ को देखे भी होंगे। पहले उनको किडनैप किया गया, बाद में उनकी मृत लाश जो है वो कैलिफोर्निया में मिली थी। तो आप समझ पा रहे हैं, सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि भारतीय या हिंदू या ये जो हेट क्राइम जो है वो इंडिया के लोगों के खिलाफ कितना ज़्यादा हो रहा है, स्पेसिफिकली अमेरिका में और कनाडा में। तो क्या भारतीय जो लोग हैं वो अमेरिका में सावधान है या नहीं है, या क्या सुरक्षित है या नहीं है, वो ज़्यादा बड़ा सवाल बनता जा रहा है। क्योंकि अमेरिका तो एडवाइजरी जारी करते जा रहा है, जबकि ऐसा शायद कुछ होता नहीं है, लेकिन फिर भी एक तरीके से ये जो दोहरी जियोपॉलिटिक्स है उसके चलते अमेरिका ऐसा कर रहा है। लेकिन इंडिया के जो लोग हैं वो अमेरिका में सुरक्षित नहीं है, जिस तरह की न्यूज़ हमारे सामने आती है, क्योंकि हेट क्राइम्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं इंडियंस के लिए यूएसए और कनाडा में। और आपको पता हो तो जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है एफएटीएफ, उसकी ग्रे लिस्ट में शामिल है पाकिस्तान। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान जो है आतंकवादियों को फंडिंग करता है या उनको पनाह देता है, तभी शायद वो ग्रे लिस्ट में है, अब तक ग्रे लिस्ट में है। लेकिन फिर भी अमेरिका जो है वो 450 मिलियन डॉलर का एफ सिक्सटीन पैकेज जो है वो पाकिस्तान को देता है। काफ़ी अजीब सी बात है। और उसके साथ साथ इंडिया की बात हम करते हैं तो इंडिया हमेशा से, और इंडिया अभी प्रेजेंट टाइम पे ये सब चीज़ें समझ भी रहा है कि ये जो फूल बनाने की जो प्रोसेस में लगा हुआ है अमेरिका भारत को, उससे भारत जो है फूल नहीं बनने वाला। तभी हमारे जो एम ई ए मिनिस्टर हैं जयशंकर साहब, वो इसी तरह के स्टेटमेंट देते हैं, you are not fooling anybody. Okay, तो खैर ये है इस वीडियो में, आपको ज़रूर कुछ नया जानने को मिला होगा। इसी तरीके के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम आगे मिलते रहेंगे। अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो आज ही Subscribe करें और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।